बरसात शुरू होते ही चंद्रा मौर्या अंडर ब्रिज में पानी भर जाने से यातायात पुलिस ने एहतियातन बंद कर दिया है, जिससे टाउनशिप से पटरी पार आने जाने वालों को परेशानी हो रही है।
बरसात शुरू होने के पूर्व ही नगर निगम प्रशासन द्वारा चंद्रा मौर्य अंडरब्रिज में जल जमाव की स्थिति बनने से रोकने व्यापक रूप से प्रबंध किए गए थे, जो केवल दिखावा मात्र ही साबित हुए। हल्की सी बरसात गिरते ही चंद्रा मौर्य अंडरब्रिज में जल जमाव की स्थिति बननी शुरू हो जाती है। पानी की निकासी की पर्याप्त व्यवस्था नहीं होने से ऐसी स्थिति बनती है। बुधवार रात और गुरुवार हुई बारिश के दौरान ही गुरुवार सुबह चंद्रा मौर्य अंडरब्रिज को यातायात पुलिस द्वारा बंद कर दिया गया। पूरे अंडरब्रिज में पानी भर चुका है, जिससे टाउनशिप से पटरी पार और पटरी पार से टाउनशिप की ओर जा रहे सभी प्रकार के छोटे बड़े वाहन चालकों को परेशान होना पड़ रहा है। एक ओर से दूसरी ओर आने जाने वाहन चालकों को अब अतिरिक्त दूरी का सामना तय करना पड़ रहा है। सभी वाहन चालक अब नेहरू नगर अंडरब्रिज और पावर हाउस अंडरब्रिज पर निर्भर हो चुके हैं। ऐसी स्थिति अभी बने रहने की संभावना है। हर वर्ष बरसात में चंद्रा मौर्य अंडरब्रिज में ऐसी स्थिति बनती है। इसके बाद नगर निगम के अधिकारी मौके पर पहुँचते हैं, अधीनस्थों को निर्देशित करते हैं, लेकिन जल जमाव की स्थिति निरंतर बने रहती है और पूरी बरसात लोगों को परेशान होना पड़ता है। ग्रैंड एशियन news के लिए संजय दुबे।